हम हैं तेरे स्वागत में, माँ हमारे घर आओ। शेर की सवारी से हाथ में कमल लाओ, हम हैं तेरे स्वागत में, माँ हमारे घर आओ। नमस्कार दोस्तों, आप सभी मित्रों का आपके अपने इस YouTube चैनल में स्वागत है। तो दोस्तों आइए, हमेशा की तरह आज मैं आप सभी के बीच में एक फिर हिंदी देवी गीत लेकर आया हूँ, जो कि बहुत प्यारा गीत है दोस्तों। तो दोस्तों जैसे आप देख पा रहे हैं कि हम हैं तेरे स्वागत में, माँ हमारे घर आओ, शेर की सवारी से हाथ में कमल लाओ, हम हैं तेरे स्वागत में, माँ हमारे घर आओ। तो दोस्तों एक भक्त जो है माँ की स्वागत के लिए उनको पुकारता है कि आप हमारे घर आइए, नवरात्र का महीना चालू होने वाला है, तो उनके स्वागत में ये गीत गाता है माँ के लिए दोस्तों। तो ये स्वागत गीत है दोस्तों। तो माँ को किस प्रकार वो बुलाता है और उनकी स्वागत कैसे करता है, बस यही टॉपिक है। तो आप देख पा रहे हैं कि मुखड़ा है और अभी इसको हम धुन में करेंगे। बहुत प्यारा धुन है दोस्तों, बिल्कुल नया है। और बहुत से दोस्त कमेंट करते हैं कि कोई किस धुन पर है, तो मैं बता दूं कि ये नया धुन है दोस्तों, बिल्कुल इस पर नया म्यूजिक बनवाना पड़ेगा, किसी ट्रैक पर नहीं है। ज़्यादातर जितने भी गीत हैं नया ट्रैक ही बनाते हैं हम, कभी कभार हो गया कि वो ट्रैक पर डाल देते हैं। तो जितने भी इस तरह के वीडियो आपको मिलेंगे वो नए ट्रैक पर मिलेंगे और पुराने ट्रैक पे भी लिखते हैं, मिलता रहता है। तो जैसे आप देख पा रहे हैं कि ये हमारा मुखड़ा है, अभी इसको हम धुन में करेंगे। तो जब स्वागत करता है एक भक्त माता रानी का, तो किस प्रकार करेगा कि हम हैं तेरे स्वागत में, माँ हमारे घर आओ, मतलब हमारे दरवाजे पे आइए, हमारे घर आइए। और फिर कैसे आइए कि शेर की सवारी से हाथ में कमल लाओ, हम हैं तेरे स्वागत में, माँ हमारे घर आओ। तो दोस्तों कितना प्यारा शब्द इसमें मिला हुआ है। कभी-कभी दोस्तों बहुत प्यारे प्यारे शब्द मिल जाते हैं और कभी-कभी बहुत मिस हो जाता है दोस्तों, ढूंढना पड़ता है फिर भी नहीं मिल पाता है। तो चलिए इसको हम धुन में करेंगे। हम हैं तेरे स्वागत में, हम हैं तेरे स्वागत में, माँ हमारे घर आओ। हम हैं तेरे स्वागत में, माँ हमारे घर आओ। शेर की सवारी से हाथ में कमल लाओ। हम हैं तेरे स्वागत में, माँ हमारे घर आओ। हम हैं तेरे स्वागत में, माँ हमारे घर आओ। तो दोस्तों इस तरह से धुन इसकी बनी हुई है। तो एक अलग तरह का धुन जो है हमने और तैयार किया हुआ है, उसको इसी मुखड़े को हम एक अलग तरह से गाएंगे। अभी मैं आपको सुना रहा हूँ अभी कि हम हैं तेरे स्वागत में, माँ हमारे घर आओ। अब इसी को हम दो तीन बार कहेंगे, फिर उसके बाद ये लाइन कहेंगे। अब कैसे है? हम हैं तेरे स्वागत में, माँ हमारे घर आओ। हम हैं तेरे स्वागत में, माँ हमारे घर आओ। हम हैं तेरे स्वागत में, माँ हमारे घर आओ। शेर की सवारी से हाथ में कमल लाओ। हम हैं तेरे स्वागत में, माँ हमारे घर आओ। हम हैं तेरे स्वागत में, माँ हमारे घर आओ। तो दोस्तों वो अलग धुन थी और ये थोड़ा सा अलग है। अलग कहाँ पर है? यही है। इसको दो बार तीन बार आपको करना, फिर ये लाइन कहना है आपको। तो जो आपको बेटर लगे उस पर आप सेट कर सकते हैं। तो चलिए हम आपको अंतरा दिखा। फर्स्ट अंतरा दोस्तों, फर्स्ट अंतरा, दूसरा अंतरा नीचे है। अब उसके बाद क्या कहेगा भक्त कि अखियाँ तरस रही है माँ तुम्हारे दर्शन को, आना नहीं था घर तुमको क्यों संवारा बचपन को। मतलब हमारी आंखें आपके आपके दर्शन के लिए तरस रही हैं, जब आपको आना ही नहीं है तो हमारे बच मतलब हमारी आंखें आपके आपके दर्शन के लिए तरस रही हैं, जब आपको आना ही नहीं है तो हमारे बचपन को क्यों संवारा, हमें पैदा क्यों किया। मतलब मैं बचपन से आपका भक्त हूँ और ज़िंदगी हमें आपने क्यों दिया। तो इस तरह से हमने लिया हुआ है सब। और उसके बाद नौ दिन के खातिर माँ जल्दी से आ जाओ, क्रॉस लाइन है आपकी। तो चलिए हम इसको भी धुन में करेंगे। अखियाँ तरस रही है माँ तुम्हारे दर्शन को, आना नहीं था घर तुमको, क्यों संवारा बचपन को। अखियाँ तरस रही है माँ तुम्हारे दर्शन को, आना नहीं था घर तुमको, क्यों संवारा बचपन को। नौ दिन के खातिर माँ जल्दी से आ जाओ, हम हैं तेरे स्वागत में, माँ हमारे घर आओ। शेर की सवारी से हाथ में कमल लाओ, शेर की सवारी से हाथ में कमल लाओ। तो दोस्तों कितना प्यारा अंतरा बना हुआ है और धुन इसकी कितनी प्यारी बन रही है दोस्तों। जैसे सचमुच में एक भक्त माँ को किस प्रकार पुकारता है। तो चलिए हम दूसरा अंतरा भी आपको दिखा। तो दोस्तों जैसे आप दूसरा देख पा रहे हैं, सज गया है पंडाल तेरे लिए, अब तो आ जाओ मैया जी मेरे लिए। मतलब पंडाल सजा के माँ का जो है वो स्वागत कर रहा है भक्त कि नवरात्रि में जब पंडाल सजाया जाता है, माँ को फिर उनके सिंहासन पर बिठाया जाता है, तब की बात है दोस्तों। दिल को दुखा मेरे हे देवी क्या पाओ, एक क्रॉस लाइन हो गई आपकी। तो चलिए हम इसे भी धुन में करेंगे। सज गया है ये पंडाल तेरे लिए, अब तो आ जाओ मैया जी मेरे लिए। सज गया है ये पंडाल तेरे लिए, अब तो आ जाओ मैया जी मेरे लिए। तो दोस्तों इसके पहले जो धुन थी वो अलग थी, ये वाली धुन सही है। कौन सी? सज गया है ये पंडाल तेरे लिए, अब तो आ जाओ मैया जी मेरे लिए।
दिल को दुखा मेरे हे देवी क्या पाओ, हम हैं तेरे स्वागत में माँ हमारे घर आओ। शेर की सवारी से हाथ में कमल लाओ, शेर की सवारी से हाथ में कमल लाओ। तो दोस्तों कितना प्यारा ये हिंदी गीत बना हुआ है माता रानी का। आपको कैसा लगा आप कमेंट में ज़रूर जय माता दी लिख देना और माँ आपकी सारी मनोकामनाएं पूरे कर, पूरी करेगी। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये आपको ज़रूर अच्छा लगा होगा। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी दोस्तों को नमस्कार, धन्यवाद।